दोस्तों, आज मैं जहां खड़ा हूं ये एरिया आता है सेक्टर 37D का और dwarka expressway के ऊपर। तो चलता हुआ रोड है, आपको आवाज भी आ रही होगी। और मैं जिस जगह के ऊपर खड़ा हूं ये dwarka expressway के 37D वाले साइड वाला एरिया है। आज मैं इसी वीडियो के अंदर दो न्यू लॉन्चिंग और जो आपका कंसर्न रहता है नाले का, गंदे नाले का, उसका कंसेप्ट मैं बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं इस नाले के बारे में बात कर लेता हूं कि 37D में दो नाले आते हैं, जो कि एक सेक्टर 90 की तरफ से आता है और दूसरा नाला आता है आपका SPR road से लेके डायरेक्ट 37D में। तो इसको बोलते हैं बादशाहपुर झील। तो फेज 1 था जो SPR road से लेके आपका नेशनल हाईवे NH8 तक, वो कंप्लीट कवर हो चुका है। आप चाहो तो बादशाहपुर झील करके गूगल भी कर सकते हैं। तो उसमें फेज 1 है वो कंप्लीट हो चुका है और उस पर साइकिलिंग ट्रैक और जॉगिंग ट्रैक बना दिए गए हैं। आप चाहे तो खुद जाके भी वहां भी देख सकते हैं। अब सेकंड फेज आ चुका है। सेकंड फेज 2025 तक कवर हो जाएगा, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये कवर हो जाएगा। जो नाला 30 से 90 सेक्टर से लेके आता था 37D होते हुए इस साइड वाला, जो ये सिग्नेचर ग्लोबल के अफोर्डेबल है, ये इधर का है 90 वाला नाला। और वो नाला ऑलरेडी शिफ्ट करने के लिए आज मैं जहां खड़ा हूं, मैं नाले के ऊपर ही खड़ा हूं, तो ये नाला शिफ्ट हो जाएगा इसके अंदर। तो ये dwarka expressway के साथ साथ ये नाला सेट कर दिया गया है, बस ट्रांसफर करना बाकी रह गया है। तो इसका जो कनेक्शन रहेगा वो dwarka expressway का भी रहेगा, क्योंकि थोड़ी दूर आगे जाकर आप देखोगे तो dwarka expressway के साथ में जो नाला बनाया गया है, जो अगर इधर की साइड देखोगे तो ये dwarka expressway का नाला है, इधर से है जो रोड के लिए है। और ये वाला नाला वो है जो 90 से आता है ग्लोबल सिटी के अंदर से होता हुआ तो 37D में। तो ये नाला ग्लोबल सिटी से सेट हो रहा है, वहां से बना के वहां से एडजस्ट होके इसके अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो ये नाले का यहाँ पे कोई कंसर्न नहीं रहा। अब अगर आप ये सोच के इन्वेस्ट नहीं करना चाहते कि यहाँ तो नाला आता है, हाँ आज अगर आप आओगे तो आपको अजीब सी यहाँ महक आती है गंदे नाले की, गंदा पानी बहता है, तो जनरल सी बात है कि महक तो आएगी। उसके बाद जब ये प्रोजेक्ट भी अगर रेडी हो जाएंगे, क्योंकि ये वाला जो नाला है, जो इधर वाला मैं कह रहा हूँ जो 90 से आ रहा है, ये तो कुछ ही टाइम के अंदर यहाँ पे शिफ्ट हो रहा है इस नाले के ऊपर जिसके ऊपर मैं खड़ा हूँ, इसमें ये ट्रांसफर किया जा रहा है, क्योंकि ग्लोबल सिटी के अंदर से आ रहा है, ये तो वैसे ही कनेक्ट किया जाना है, क्योंकि ग्लोबल सिटी में भी जल्दी काम शुरू होना है। तो 37D, 36A और 36 ये पैच रखते हैं इस नाले के अंदर, तो ये सारे के सारे कवर हो जाएंगे। तो आपको नाले का कंसर्न लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ग्लोबल सिटी से लेकर 37D तक ऑलरेडी ये नाला बना दिया गया है, बस इसका ट्रांसफर करना बाकी रह रहा है। जल्द ही ये ट्रांसफर करके जो ये नाला है इसको कवर कर दिया जाएगा।
ठीक है। नाले का मेरे हिसाब से कोई कंसर्न नहीं होगा आपका, क्योंकि अगर आप विजिट करके इस एरिया को एक बार चेक भी कर सकते हैं कि मैं ये बातें आपको सही कह रहा हूँ या नहीं कह रहा हूँ। तो ये नाला, इस नाले के ऊपर चलना आप, और सीधा ग्लोबल सिटी के ऊपर ही जाके ये खत्म होगा, क्योंकि वहीं से जहां से नाला शुरू हो रहा है, रोड के नीचे से ये नाला निकाला गया है dwarka expressway के नीचे से, तो वहां से लेके ये यहाँ तक आगे अगर आप देख पा रहे हो ना, तो यहाँ से dwarka expressway का पानी भी इसमें ट्रांसफर करने का जो प्लान है वो बना दिया गया है, और इसके आगे भी है, तो आगे तक ये प्रॉपर कवर है। अब दोस्तों बात करता हूँ dwarka expressway की। Dwarka expressway mostly operational हो चुका है, क्योंकि व्हीकल चल रहे हैं, कुछ पार्ट बचा हुआ है दिल्ली साइड वाला, और आज ही क्लोवर लीफ को क्लोज कर दिया गया है पब्लिक व्हीकल्स के लिए, क्योंकि उसके ऊपर जल्द से टॉप करके और उसका इनॉग्रेशन करना है। ऐसे ये dwarka expressway रेडी होगा, इसका इनॉग्रेशन होगा। इनॉग्रेशन करने के बाद हर गवर्नमेंट चाहती है कि उसने कुछ अच्छा काम किया है तो वो मार्केटिंग करे या पब्लिक करे, तो इसको गवर्नमेंट काफी अच्छी तरीके से मार्केट करेगी, जिससे इस एरिया को आप बूम के तौर पे देख सकते हैं, क्योंकि साथ में मार्केटिंग होनी है ग्लोबल सिटी की, क्योंकि ग्लोबल सिटी भी dwarka expressway के 37D इनके एडजॉइंट आती है, क्योंकि यहाँ ही से आपका मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी होता है। क्योंकि मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि गवर्नमेंट की दिल्ली एनसीआर के अंदर सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट है वो आपकी ग्लोबल सिटी की है, 1000 एकड़ की। उसके बाद आपका इंफ्रास्ट्रक्चर यानी रोड्स कनेक्टेड टू एयरपोर्ट, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत देगा और साथ में आपको मजबूती मिलेगी रियल एस्टेट के अंदर पंपिंग की, यानी रेट रिवाइजिंग की। आज आप देख रहे हैं कि रियल एस्टेट के अंदर ज्यादातर लोग ये जानते हैं कि ये बूम है, एक्चुअली ये बूम है रियल एस्टेट के अंदर, लेकिन बबल नहीं है। आप बबल नहीं मान सकते इसको, क्योंकि बबल्स उसको बोला जाता है जो बिना आंकड़े एकदम हवा में हो जाए। जैसे कि गुड़गांव की पुरानी मार्केट देखोगे तो बहुत हाई हुआ करती थी, फिर वो गिर गई थी। वो आंकड़े एक वैसे इन्वेस्टमेंट का आना, वो एक बबल्स था कि भाई एकदम चीजें खरीदी बेची गई और वो फिर ज्यादा नहीं चल पाई। आज आंकड़े आपको स्ट्रेंथ बनाते हैं जीडीपी, इकोनॉमिक, इसके ऊपर अगर आप देखेंगे, आंकड़े चेक करेंगे तो रियल एस्टेट जेन्युइन रेट के ऊपर चल रही है, राइट। तो दोस्तों 37D का आज मैं आपको दो ऐसे प्रोजेक्ट बता रहा हूं, दो ऐसे डेवलपर बता रहा हूं जिसके अंदर आप अच्छे टाइम के ऊपर एंटर हो सकते हैं। पहली डेवलपमेंट आ रही है नवराज डेवलपर के द्वारा। नवराज की यहाँ लमसम 35 एकड़ की लैंड पार्सल आता है 37D में। उसके बाद यहाँ पे जो लैंड पार्सल आता है, फिर आता है सिग्नेचर ग्लोबल का। सिग्नेचर ग्लोबल ऑलरेडी यहाँ प्रोजेक्ट बना भी रहा है, उसकी भी एक डेवलपमेंट आ रही है।
जो व्हाइट कलर की आप ये देख रहे हैं फेंसिंग, ये नवराज डेवलपर की है। अभी लमसम 9 से 10 एकड़ के अंदर ये यहाँ पे एक हाई राइज प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं। और यहाँ पे ये 2 एकड़ के ऊपर बिल्कुल बैंग ऑन dwarka expressway पे गैलरी रेडी करेंगे। जब ये प्रोजेक्ट रेडी होगा अलॉटमेंट के लिए तो यहाँ पे सैंपल फ्लैट वगैरह की प्रॉपर सुविधाएं होंगी। तो पहला प्रोजेक्ट था वो था मिड सेगमेंट का, यानी G+5 का, यानी स्ट्रीट पार्किंग के नीचे उसके ऊपर 5 फ्लोर थे। उसका काफी अच्छा अप्रिसिएशन लोगों को मिला है। वो उन्होंने एक अफोर्डेबल प्राइस के अंदर लॉन्च किया था, 6200 के रेट से लॉन्च किया था। आज वहां पे लमसम 10,000 रुपए का रेट हो चुका है। और वहां एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि मैंने देखा नहीं है गुड़गांव के अंदर, अगर आपने देखा तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। 5.5 एकड़ का प्रोजेक्ट था, पूरा बेसमेंट टनल था, उसके ऊपर फिर गार्डन था और स्ट्रीट पार्किंग थी, उसके ऊपर फिर 5 फ्लोर थे। डायरेक्ट जो आपकी गाड़ी थी गेट से वो जाती थी नीचे बेसमेंट के अंदर। अगर आप स्टील पे लगाना चाहते हो स्टील पे लगा लो। 2 साइड ओपन इन्वेंट्री है और हर फ्लैट आपका ग्रीन फेसिंग है। तो ये इनका लो राइज का प्रोजेक्ट था। सेकंड जो डेवलपमेंट लेके आ रहे हैं वो बैंग ऑन dwarka expressway पे हाई राइज कंसेप्ट के अंदर लेके आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इनका लैंड पार्सल काफी अच्छा है और ये जेवी कर रहे हैं ज्वाइंट वेंचर आपका राम प्रस्ता के साथ ये यहाँ पे कंसेप्ट है वो लेके आएंगे। और यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी है वो साथ में ही है कि बैंग ऑन dwarka expressway जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी है, बगल में ग्लोबल सिटी का आना, तो यहाँ पे जो रेट फ्यूचर के अंदर देखने को मिलेंगे वो काफी अप्रिसिएशन वाले होंगे। दूसरी डेवलपमेंट आ रही है सिग्नेचर ग्लोबल के द्वारा, क्योंकि यहाँ पे जो जितना भी लैंड पार्सल आप देख रहे हैं मोस्टली सिग्नेचर ग्लोबल का है। पीछे देखोगे तो दीनदयाल के फ्लोर सिग्नेचर ने लॉन्च किए थे, वो जल्द ही पोजीशन होने वाले हैं। सामने जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है ये आ जाता है आपका मिलेनिया 3 सिग्नेचर ग्लोबल का अफोर्डेबल प्रोजेक्ट, ठीक है। तो यहीं पे सिग्नेचर ग्लोबल अब कंसेप्ट के अंदर जा रहा है हाई राइज के अंदर, तो हाई राइज की यहाँ पे डेवलपमेंट है वो सिग्नेचर जल्द लॉन्च करने वाला है। अगर आप इन दोनों प्रोजेक्टों को गहराई से समझना चाहते हैं तो आप मिल सकते हैं, कॉन्टेक्ट कर सकते हैं किस प्रोजेक्ट के अंदर प्रॉपर्टी आपको बाई करनी चाहिए। तीसरी डेवलपमेंट भी मैं आपको बता देता हूं, क्रिसुमी जल्द ही अपना रेजिडेंशियल फेस है वो लॉन्च करने वाला है। वहां भी एक नए प्राइसिंग, नए कंसेप्ट के ऊपर 2 से 3 टावर क्रिसुमी जल्द लॉन्च करेगा जनवरी फरवरी के माह के अंदर, और बहुत अच्छे रेट के ऊपर करने वाला है। इन तीनों प्रोजेक्टों के अंदर अगर आप जाना चाहते हैं कौन से प्रोजेक्ट अच्छा है आपके लिए, तो आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, मिल सकते हैं दोस्तों। इंफ्रास्ट्रक्चर को देख सकते हैं, ग्लोबल सिटी को देख सकते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो अभी डिस्कस करनी बाकी है, तो हम और गहराई से समझना चाहते हैं तो आप मिल सकते हैं और मिलकर डिस्कस कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।